कम्युनिस्ट पार्टी ने उसे उसके विश्वास के कारण गिरफ्तार किया। पुलिस ने उसके परिवार से दबाव डलवाया ताकि वो यहूदा जैसी बनकर परमेश्वर को धोखा दे। बूढ़े पिता ने घुटने टेक कर उसे मनाया जबकि मां ने डांट पिलाई। उसके बच्चों ने मिन्नतें की, पति और चाचा ने भी दबाव डाला। एक तरफ संसार के रिश्ते थे तो दूसरी तरफ कलीसिया का हित। वो बड़ी दुविधा में थी। उसने प्रार्थना करके अपने दुख के जरिए सत्य की तलाश की। अंत में ईश वचनों पर भरोसा करके शैतान के प्रलोभन पर विजय प्राप्त की।
मेरे पिता स्कूल में प्रिंसिपल थे। वे स्कूल और घर पर अक्सर भौतिकवाद की बातें करते थे। उन्होंने हमें सिखाया कि हमारी खुशी हमारी कड़ी मेहनत पर निर्भर करती है। हमें खूब मेहनत कर अपने पुरखों का सिर सम्मान से ऊंचा करना है। अपने माँ-बाप की बातों और मिसालों पर चलते हुए हम भाई-बहनों ने हमेशा कड़ी मेहनत की। हमने कारोबार किया या अधिकारी बने और थोड़ी कामयाबी भी पाई।
हम्म।
2007 के बसंत में मैंने सर्वशक्तिमान परमेश्वर के अंत के दिनों का कार्य स्वीकार लिया। रोज परमेश्वर के वचन पढ़े, नियमित रूप से अपने भाई बहनों के साथ संगति की, परमेश्वर की संप्रभुता की थोड़ी समझ प्राप्त की। ये वचन विशेष रूप से प्रभावशाली थे। परमेश्वर ने इस संसार की सृष्टि की, उसने इस मानव जाति को बनाया। और इतना ही नहीं, वह प्राचीन यूनानी संस्कृति और मानव सभ्यता का वास्तुकार भी था। केवल परमेश्वर ही इस मानव जाति को सांत्वना देता है और केवल परमेश्वर ही रात दिन इस मानव जाति का ध्यान रखता है। मानव का विकास और प्रगति परमेश्वर की संप्रभुता से जुड़ी है। मानव का इतिहास और भविष्य परमेश्वर की योजनाओं में निहित है। यदि तुम एक सच्चे ईसाई हो तो तुम निश्चित ही इस बात पर विश्वास करोगे कि किसी भी देश या राष्ट्र का उत्थान या पतन परमेश्वर की योजनाओं के अनुसार होता है। केवल परमेश्वर ही किसी देश या राष्ट्र के भाग्य को जानता है और केवल परमेश्वर ही इस मानव जाति की दिशा नियंत्रित करता है। यदि मानव जाति अच्छा भाग्य पाना चाहती है, यदि कोई देश अच्छा भाग्य पाना चाहता है, तो मनुष्य को परमेश्वर की आराधना में झुकना होगा, पश्चाताप कर उसके सामने पाप स्वीकारने होंगे। अन्यथा मनुष्य का भाग्य और गंतव्य एक अपरिहार्य विभीषिका बन जाएंगे।
हम्म।
आमीन।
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 परमेश्वर के वचनों ने मेरे दिल को रोशनी दिखा दी। परमेश्वर ने ही यह दुनिया बनाई है, आज तक इंसान को राह दिखाकर कायम रखा है। यही नहीं, वह हमारा भाग्य विधाता भी है। केवल परमेश्वर की आराधना करके, पश्चाताप करके और उसके उद्धार को स्वीकार करके हमारा भाग्य अच्छा बन सकता है।
हम्म।
सही कहा।
मैंने यह भी सीखा कि सर्वशक्तिमान परमेश्वर अंत के दिनों में सत्य व्यक्त करने और न्याय कार्य करने आया है, ताकि मानव जाति को पूरी तरह शुद्ध करके बचा सके। हमें शैतान के प्रभाव से मुक्त करके उस सुंदर मंजिल की ओर ले जाए जिसे परमेश्वर ने हमारे लिए बनाया है, ताकि हमें अच्छा भाग्य और परिणाम मिल सके। मैं सर्वशक्तिमान परमेश्वर को स्वीकार कर बहुत धन्य थी। मैंने कसम खाई कि मैं अपने विश्वास पर टिके रहकर सत्य का अनुसरण करूँगी। ईश प्रेम का कर्ज चुकाने को सृजित व्यक्ति का कर्तव्य निभाऊँगी।
आमीन।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद। लेकिन जब मैं अपने कर्तव्य में जी जान से जुटी थी, तब मुझे कम्युनिस्ट पार्टी ने गिरफ्तार कर लिया। मार्च 2009 की एक दोपहर में पुलिस हमारी सभा में आई। मुझे और मेरी तीन बहनों को अवैध हिरासत में लेकर थाने में बंद कर दिया।
आह,
जन सुरक्षा प्रमुख मुझ पर गुस्से से चीखा, बताओ क्या जानती हो? तुम्हें किसने विश्वासी बनाया? तुम्हारी कलीसिया का अगुआ कौन है? अगर बता दोगी तो तुम्हें अभी घर जाने दूँगा। नहीं बताओगी तो तुम्हारे घर में इतनी धार्मिक किताबें मिली हैं कि तुम्हें पांच छह साल तक जेल में डाल सकते हैं। उसका गुस्सा देखकर मेरे दिल की धड़कनें बढ़ गईं। पता नहीं वे मेरे साथ कैसा सुलूक करेंगे। मैंने तुरंत प्रार्थना की कि परमेश्वर मेरा ख्याल रखे, मुझे विश्वास और शक्ति दे, मुझे खड़े रहने की हिम्मत दे। प्रार्थना के बाद मैंने परमेश्वर के इन वचनों के बारे में सोचा। सत्ता में रहने वाले लोग बाहर से दुष्ट लग सकते हैं, लेकिन डरो मत, क्योंकि ऐसा इसलिए है कि तुम लोगों में विश्वास कम है। जब तक तुम लोगों का विश्वास बढ़ता रहेगा तब तक कुछ भी ज्यादा मुश्किल नहीं होगा।
हम्म, आमीन।
आमीन।
परमेश्वर के वचनों ने मुझे विश्वास और शक्ति दी। सभी चीजें परमेश्वर के हाथों में हैं। जन सुरक्षा प्रमुख डरावना लग रहा था, पर वह भी परमेश्वर के हाथों में था। वह भी परमेश्वर की सेवा कर रहा था। मुझे सजा होगी या नहीं यह उसके हाथ में नहीं था, सिर्फ परमेश्वर के हाथ में था। मैं उसकी धमकियों से दुबकने वाली नहीं थी।
हम्म, ईश वचनों के मार्गदर्शन से हमें विश्वास और शक्ति मिलती है।
हाँ।
सही कहा। मुझे चुप देखकर उसने हम पर सामाजिक व्यवस्था भंग करने का आरोप लगाया और हम चारों बहनों को हिरासत में ले लिया।
आह,
एक सुबह अचानक मैंने किसी को मेरा नाम लेकर चीखते सुना। मेरा दिल सहम गया। क्या वे मुझसे फिर पूछताछ करेंगे? पहले जब मुझसे पूछताछ की थी तब मैंने कुछ नहीं कहा था। लगा कि अब वे मुझ पर और भी खतरनाक तरीके अपनाएँगे। डरते हुए मैंने चुपचाप परमेश्वर से प्रार्थना की। तब जाकर मैं धीरे धीरे शांत हो पाई।
ओह।
पुलिस मुझे एक बड़े से कमरे में ले गई। अंदर अपने पिता को देखकर मेरा दिल बैठ गया। वे मेरे पिता को क्यों लाए हैं? वह हमेशा मेरे विश्वास के खिलाफ रहे। अब मेरी गिरफ्तारी के बाद न जाने क्या करेंगे। इससे पहले कि मैं कुछ कह पाती, मेरे पिता ने मेरे सिर पर मुझे तीन बार मारा। मुझे चक्कर आने लगे, दिन में तारे दिखने लगे। उन्होंने सख्ती से कहा, मैंने तुम्हें विश्वास रखने से मना किया था, लेकिन तुम नहीं मानी। तुम्हारी गिरफ्तारी से मेरा नाम मिट्टी में मिल गया है। इन्हें अपने विश्वास के बारे में सब कुछ बता दो। पुलिस कहती है कि कबूल करते ही तुम्हें छोड़ देगी, लेकिन अगर नहीं बताया तो कड़ी सजा मिलेगी। अपने बूढ़े पिता को देखकर मुझे बहुत दुख हुआ। वह लगभग अस्सी साल के थे। उन्हें अपनी इज्जत बड़ी प्यारी थी। अगर मुझे सजा हुई तो वह इसे कैसे सह पाएंगे? फिर अचानक उन्होंने घुटने टेक दिए और नम आंखों से कहा, तुम्हारी मां यह सब सुनकर बीमार पड़ गई है, उसे ग्लूकोज चढ़ रहा है। तुम्हें जो कुछ पता है इन्हें बता दो और मेरे साथ घर चलो।
आह, ये तो तुम्हारे लिए बहुत मुश्किल रहा होगा।
बिल्कुल। वह सब देखकर मैं अपने आंसू नहीं रोक पाई। पुराने जमाने से बच्चे ही माँ बाप के सामने झुकते आए हैं, माँ बाप नहीं। मुझे पालने में माँ बाप को हुई तकलीफों के बारे में सोचा। उन्होंने मेरे बच्चों को पालने में भी मदद की थी। बुढ़ापे में भी उन्हें मेरी चिंता करनी पड़ रही है। अगर मैं विश्वासी नहीं होती तो वे यह दुख दर्द क्यों झेलते? मैं उनके एहसानों तले दबी थी। मुझे बहुत बुरा लग रहा था। फिर लगा कि मैं सही स्थिति में नहीं हूं। मैंने तुरंत प्रार्थना की, हे परमेश्वर, मेरी स्थिति दर्दनाक है, मैं कमजोर पड़ गई हूं, माँ बाप की कर्जदार हूं। मुझे नहीं पता कि मैं क्या करूं। मेरा प्रबोधन और मार्गदर्शन करो ताकि मैं तुम्हारी इच्छा को समझ सकूं। प्रार्थना के बाद मैंने तुरंत परमेश्वर के सामने लिए संकल्प के बारे में सोचा कि मैं विश्वास में अडिग रहूंगी, उसका अनुसरण करूंगी, हमेशा उससे प्रेम करूंगी। उसी पल मैं होश में आ गई। मैंने ईश वचनों के बारे में भी सोचा।
हम्म।
क्या लोग इतने से समय के लिए अपनी देह की इच्छाओं को अलग रखने के काबिल नहीं हैं? कौन सी बातें मनुष्य और परमेश्वर के प्रेम में दरार पैदा कर सकती हैं? कौन है जो मनुष्य और परमेश्वर के बीच के प्रेम को अलग कर सकता है? क्या माता पिता, पति, बहनें, पत्नियां या पीड़ादायक शोधन ऐसा कर सकते हैं? क्या अंतःकरण की भावनाएं मनुष्य के अंदर से परमेश्वर की छवि को मिटा सकती हैं? क्या एक दूसरे के प्रति लोगों की कृतज्ञता और क्रियाकलाप उनका स्वयं का किया है? क्या इंसान उनका समाधान कर सकता है? कौन अपनी रक्षा कर सकता है? क्या लोग अपना भरण पोषण कर सकते हैं?
जीवन में बलवान लोग कौन हैं? कौन मुझे छोड़कर अपने दम पर जी सकता है? आमीन।
आमीन।
परमेश्वर के वचन पढ़कर मुझे बहुत ग्लानि हुई। ये साँसें भी मुझे परमेश्वर ने दी हैं। वही मुझे जिंदा रहने के लिए सब कुछ देता है। उसने चुपचाप मेरी देखभाल और रक्षा की है। इसी वजह से मैं अब तक जिंदा हूं। उसी ने यह व्यवस्था की कि मैं उसके उद्धार को स्वीकार करने के लिए उसके सामने आऊं। परमेश्वर का प्रेम ऐसा महान है। मैं माँ बाप के लिए परमेश्वर को धोखा नहीं दे सकती।
हम्म।
उनकी सेहत आखिर परमेश्वर के हाथ में है। इसकी चिंता करना बेकार है। कम्युनिस्ट पार्टी के उत्पीड़न की वजह से वे दुख और पीड़ा में थे। अगर वे पार्टी की बुराई देख सकें तो लज्जित महसूस नहीं करेंगे, ना ही शैतान उन्हें बेवकूफ बना पाएगा। यह सोचकर मेरी परेशानी कुछ कम हुई। मैंने कसम खाई कि अपनी बात पर अडिग रहूंगी, चाहे जेल ही क्यों न जाना पड़े।
हम्म।
आमीन।
अपने आंसू पोंछकर पिताजी को खड़े होने में मदद की। तभी पांच छह अफसरों ने आकर मुझे घेर लिया। मैंने उनसे कहा, मैं कुछ नहीं जानती। एक ने मेरी तरफ देखकर कहा, तुम्हारे पास पांच मिनट हैं। मेरे पिता बहुत गुस्से में थे। उन्होंने मुझे और मारा, फिर घुटने टेक कर कहने लगे, अगर तुमने कुछ नहीं बताया तो मैं घुटनों पर बैठे बैठे जान दे दूंगा। पार्टी धार्मिक मान्यताओं की अनुमति नहीं देती, इसके खिलाफ जाने की हिम्मत कैसे हुई? जल्दी से कबूल कर लो, फिर हम घर जा सकते हैं। तब मुझे एहसास हुआ कि यह पुलिस की एक चाल है। वे चाहते थे कि मेरे पिता मुझे यहूदा बनने पर मजबूर करें और मैं दूसरों के राज खोलूं।
हाँ।
वे पुलिस वाले बहुत दुष्ट हैं।
हाँ।
हाँ, मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था। मैंने अपने पिता को फिर खड़ा किया तो फिर से पांच छह अफसरों ने मुझे बोलने पर मजबूर करना चाहा। मैंने शांति से उनकी ओर देखकर कहा, मुझे कुछ नहीं पता। तभी मेरे पिताजी का फोन बजने लगा। उन्होंने फोन मुझे दे दिया। फोन पर माँ ने बुरा भला कहते हुए कहा कि तुम ही मेरी मौत का कारण बनोगी। सरकार विश्वास रखने की अनुमति नहीं देती, फिर भी तुम अड़ी हो। तुम उनसे लड़ नहीं सकती। जो कुछ जानती हो बता दो और लौट आओ। अगर तुम्हें सजा हो गई तो हम क्या करेंगे? तुम्हारे बेटे की शादी कैसे होगी? हम सबको भी अपमान सहना पड़ेगा। कुछ हमारी भी सोचो। रोते रोते मैंने फोन काट दिया और अपने पिता को भारी कदमों से जाते देखा। काल कोठरी में वापस आकर मुझे बिस्तर पर पड़ी अपनी बीमार माँ का ख्याल आया। अगर उन्हें कुछ हो गया तो यह मेरी गलती होगी। यही सोच सोचकर मुझे बहुत बुरा लग रहा था, आंसू भी नहीं रुक रहे थे। तब मुझे एहसास हुआ कि मेरा स्नेह मेरी कमजोरी है। मैंने खुद को परमेश्वर से प्रार्थना करने में झोंक दिया। उससे अडिग रहने के लिए मार्गदर्शन मांगा ताकि मैं भावनाओं के भरोसे न जीऊं।
मुझे परमेश्वर के वचन याद आए। लोगों के लिए स्वयं को भावनाओं से पृथक करना इतना कठिन क्यों है? क्या ऐसा करना अंतरात्मा के मानकों से परे जाना है? क्या अंतरात्मा परमेश्वर की इच्छा को पूरा कर सकती है? क्या भावना विपत्ति में लोगों की सहायता कर सकती है? परमेश्वर की नजरों में भावना उसका शत्रु है। क्या यह परमेश्वर के वचनों में स्पष्ट रूप से नहीं कहा गया है?
आमीन।
हम्म।
परमेश्वर के वचनों ने मेरी आंखें खोल दी। भावनाएं परमेश्वर की दुश्मन हैं और सत्य के अभ्यास में सबसे बड़ी बाधा हैं। जब हम भावनाओं के भरोसे जीते हैं तो परमेश्वर से दूर होकर उसे धोखा देते हैं। माँ बाप को लेकर मैं भावनाओं में फंस गई थी। मुझे लगा कि बेटी होने का फर्ज ना निभाना भयंकर अपराध है। मैं बुरी बेटी बन गई हूँ। मेरी गिरफ्तारी के कारण उन्हें दुखी और परेशान देखकर लगा मैं उनकी कर्जदार हूँ। मुझे लगा कि उन्होंने मुझे पालने के लिए इतनी मेहनत की। मैंने उनका कर्ज तो नहीं चुकाया, पर उन्हें इतना दुख दे रही हूँ। अपने माँ बाप के एहसानों के बारे में तो इतना सोचा, लेकिन भूल गई कि जिंदगी तो परमेश्वर देता है। परमेश्वर ही मानव जीवन का स्रोत है। उससे मिली सांस के कारण ही मैं अब तक जी पा रही हूँ। मेरे पास जो कुछ है वह परमेश्वर के मार्गदर्शन और प्रावधान की वजह से है। परमेश्वर ने बदले में बिना कुछ मांगे हमें कितना कुछ दिया है।
सही कहा।
अंत के दिनों में परमेश्वर ने मानव जाति को बचाने के लिए फिर से देह धारण किया है। बड़े अपमान सहे हैं। कम्युनिस्ट पार्टी के दबाव और उत्पीड़न को भी सहा है। परमेश्वर ने मानव जाति के लिए सब दे दिया। उसका प्रेम इतना महान है। हमें परमेश्वर की पूजा और उसकी आज्ञा का पालन करना चाहिए। माँ बाप ने परवरिश कर भले ही मेरा भौतिक जीवन सुधारा हो, लेकिन वे मुझे सत्य नहीं दे पाए। वे मुझे शैतान की भ्रष्टता से नहीं बचा सके या एक अच्छी मंजिल और परिणाम नहीं दे सके।
बेशक।
सही कहा।
अगर मैंने अपने माँ बाप के लिए परमेश्वर को धोखा देकर दूसरों को फंसा दिया तो उनके एहसान तो चुका दूंगी, लेकिन परमेश्वर मुझे ठुकरा देगा। मैं उसके उद्धार को हमेशा के लिए खो दूंगी। उस समय मैंने देखा कि शैतान मुझे लुभाने के लिए माँ बाप के प्रति मेरे प्यार का इस्तेमाल कर रहा है, ताकि मैं परमेश्वर से दूर हो जाऊं, उसे धोखा दूं, उद्धार का मौका खो दूं, नरक जाकर नष्ट हो जाऊं। मैं शैतान की चाल में नहीं फंस सकती।
हाँ।
परमेश्वर का धन्यवाद। ये एक बड़ी समझ है। ये मेरे लिए बहुत प्रेरणादायक है।
हाँ, ये मुझे पतरस की याद दिलाता है, जिसके पास सिद्धांत थे, जिसने अपने माँ बाप की खिलाफत की थी। उन्होंने चाहे जैसे उसे रोका हो, वो विश्वासी होकर प्रभु यीशु का अनुसरण करता रहा। आखिरकार परमेश्वर के लिए उसका प्रेम जीत गया और उसे स्वीकृति मिली।
बिल्कुल।
सही कहा। पांचवें दिन पुलिस तीन चिट्ठियां लेकर मेरे पास आई। एक मेरी माँ की थी, दो मेरे बेटे बेटी की।
मेरे बेटे ने लिखा, माँ, इतने सालों से मैं सेना में था, मैं सारे परिवार से मिलने की राह देख रहा था। तबादला लेकर वापस आना आसान नहीं था, लेकिन अब आप जेल में हैं। आपके बिना घर ऐसा लगता है कि जैसे कोई पहाड़ टूट पड़ा हो। माँ, पुलिस को अपनी धार्मिक चीजों के बारे में बता दो। आपको सजा हो गई तो मुझे नौकरी और शादी में बहुत दिक्कत होगी। अपने लिए न सही, कम से कम मेरे लिए तो सोचो। उसे पढ़ते ही मैं रो पड़ी। मुझे सजा हुई तो उसका भविष्य बर्बाद हो जाएगा। फिर क्या मुंह लेकर उसके सामने जाऊंगी? वह मुझसे पक्का नफरत करने लगेगा। मुझे लगा कि विश्वास की राह बाधाओं से भरी है। हर कदम पर मुझे चुनाव करने होंगे। मैंने दिल से प्रार्थना की, हे परमेश्वर, मैं सच में दुखी हूं और कमजोरी महसूस कर रही हूं। कृपया मेरे दिल की रक्षा करो, मेरे विश्वास को मजबूती दो। वहां जेल में एक बहन ने मेरी स्थिति देखकर याद दिलाया कि यह शैतान की चाल है, इसमें मत फंसो। यह मेरे लिए एक चेतावनी थी। मैंने सोचा कि कैसे हर पल शैतान परमेश्वर को धोखा देने के लिए हमें उकसाने के सभी तरीके आजमाता है। सावधानी छोड़ते ही हम शैतान के जाल में फंस जाते हैं। हमें परमेश्वर के सामने अपने दिलों को शांत रखना होगा और प्रार्थना करके उसका सहारा लेना होगा ताकि हम शैतान की चालों से बचें, परमेश्वर की सुरक्षा पाएं।
हम्म।
सही कहा।
उस रात मैं सो नहीं सकी तो मैंने लेटे लेटे ही मन में प्रार्थना की। मुझे परमेश्वर के वचनों का यह अंश याद आया, जिस क्षण तुम रोते हुए इस दुनिया में आते हो, उसी पल से तुम अपना कर्तव्य पूरा करना शुरू कर देते हो। परमेश्वर की योजना और उसके विधान के लिए तुम अपनी भूमिका निभाते हो और तुम अपनी जीवन यात्रा शुरू करते हो। तुम्हारी पृष्ठभूमि जो भी हो और तुम्हारी आगे की यात्रा जैसी भी हो, कोई भी स्वर्ग के आयोजनों और व्यवस्थाओं से बच नहीं सकता और किसी का भी अपनी नियति पर नियंत्रण नहीं है, क्योंकि केवल वही जो सभी चीजों पर शासन करता है ऐसा करने में सक्षम है। आमीन।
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 सही कहा, जिंदगी भर हमारा भाग्य परमेश्वर लिखता है और कोई भी उसे बदल नहीं सकता। भविष्य में मेरे बेटे को कैसी नौकरी और पत्नी मिलेगी, इस पर मेरा कोई वश नहीं है। मैं अपने बच्चों की चाहे जितनी फिक्र करूं, उनका भाग्य नहीं बदल सकती। मेरा जेल जाना या ना जाना भी परमेश्वर के हाथ में है। मैं चाहकर भी उससे नहीं बच सकती। मुझे अब सब कुछ परमेश्वर को सौंप कर उसकी संप्रभुता के सामने समर्पण करना था।
हाँ, खुद को परमेश्वर को सौंप देने से सभी चिंताओं से मुक्ति मिल जाती है।
बिल्कुल। फिर परमेश्वर के वचनों का एक और अंश याद आया।
तुम्हें सत्य के लिए कष्ट उठाने होंगे। तुम्हें सत्य के लिए समर्पित होना होगा। तुम्हें सत्य के लिए अपमान सहना होगा। और अधिक सत्य प्राप्त करने के लिए तुम्हें अधिक कष्ट उठाने होंगे। यही तुम्हें करना चाहिए। एक शांतिपूर्ण पारिवारिक जीवन के लिए तुम्हें सत्य का त्याग नहीं करना चाहिए और क्षणिक आनंद के लिए तुम्हें अपने जीवन की गरिमा और सत्यनिष्ठा को नहीं खोना चाहिए। तुम्हें उस सब का अनुसरण करना चाहिए जो खूबसूरत और अच्छा है। तुम्हें जीवन में एक ऐसे मार्ग का अनुसरण करना चाहिए जो ज्यादा अर्थपूर्ण है। यदि तुम गंवारू जीवन जीते हो और किसी उद्देश्य को पाने की कोशिश नहीं करते तो क्या तुम अपना जीवन बर्बाद नहीं कर रहे? ऐसे जीवन से क्या हासिल कर पाओगे? तुम्हें एक सत्य के लिए देह के सभी सुखों को छोड़ देना चाहिए और थोड़े से सुख के लिए सारे सत्यों का त्याग नहीं कर देना चाहिए। ऐसे लोगों में कोई सत्यनिष्ठा या गरिमा नहीं होती। उनके अस्तित्व का कोई अर्थ नहीं होता।
आमीन।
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 परमेश्वर के वचनों ने मुझे विश्वास और शक्ति दी। एक विश्वासी के रूप में परमेश्वर की स्वीकृति पाने का तरीका यही है कि हम सत्य का अनुसरण करें। केवल इसे ही मूल्यवान जीवन माना जा सकता है। सत्य को पाने के लिए सारी पीड़ा स्वीकार्य है।
बेशक।
अगर मैं भी अपने परिवार की खातिर भाई बहनों और कलीसिया को फंसा देती हूं तो मैं भी यहूदा की तरह परमेश्वर को धोखा दूंगी और इसके लिए परमेश्वर मुझे शाप भी दे सकता है। एक सुखी परिवार और एक सुखद जीवन के साथ भी एक खालीपन होता और मैं जिंदा लाश जैसी होती। यह सोचकर परमेश्वर का अनुसरण करने का मेरा संकल्प और गहरा हो गया। चाहे पुलिस कोई भी तरीका अपनाए, मैं गवाही देकर शैतान को शर्मिंदा करूंगी।
परमेश्वर का धन्यवाद।
आमीन।
छठे दिन पुलिस ने मुझे मुख्य कमरे में बुलाया, जहां मेरे बेटा, बेटी, पति और चाचा बैठे थे। रोते हुए बच्चों ने मुझे गले लगाकर कहा, मां घर चलो। पास ही खड़ा मेरा पति भी रो रहा था। फिर चाचा ने रोते रोते कहा, लिंगमिन, पुलिस कहती है कि अगर तुम उसे कुछ थोड़ा बहुत भी बता दोगी तो तुम बच जाओगी। तुम्हें जेल हो गई तो बेटे का भविष्य चौपट हो जाएगा, पूरा परिवार बर्बाद हो जाएगा। मेरी बात मानो और उनसे बात करो। उस समय मेरा दिल साफ था। जानती थी कि मेरे परिवार के दबाव डालने के पीछे शैतान की चाल है। कुछ भी बताया तो पुलिस और ज्यादा पूछेगी, कई और लोगों को गिरफ्तार कर लेगी।
यह सोचकर मैंने कहा, बतौर विश्वासी मैं जीवन के सही रास्ते पर चल रही हूँ। मैंने कुछ भी गैरकानूनी नहीं किया है, कबूलने के लिए कुछ नहीं है। आप सब घर जाओ। वापस कोठरी में जाते समय मैंने सोचा कि पुलिस बार बार मेरे प्रियजनों का इस्तेमाल करके मुझे लुभाने की कोशिश कर रही है, ताकि भाई बहनों को फंसाकर परमेश्वर को धोखा दे दूँ। कम्युनिस्ट पार्टी बेहद नीच है। वे परमेश्वर विरोधी राक्षस हैं।
हाँ।
हाँ।
उसके बाद एक अफसर ने मुझे ऑफ़िस में बुलाकर मुस्कुराते हुए कहा, कैसा लगा अपने परिवार से मिलकर? उसे इस दर्दनाक स्थिति का मज़ा लेते देखकर मुझे इतना गुस्सा आया कि मैंने अपनी जेब से तीनों चिट्ठियाँ निकालकर फाड़ दी और उन्हें मेज पर फेंक कर कहा, बतौर विश्वासी मैंने कुछ बुरा नहीं किया। उन्हें यहाँ लाकर मुझ पर दबाव क्यों डाल रहे हो? कौन सा कानून तोड़ा है मैंने? फिर मैं तुरंत बाहर निकल आई।
हम्म।
परमेश्वर का धन्यवाद। परमेश्वर की दी ताकत की वजह से ही मैं शांति से पुलिस की पूछताछ का सामना कर पाई। चौदहवें दिन की सुबह जन सुरक्षा ब्यूरो के प्रमुख ने मुझे अपने ऑफ़िस में बुलाया। वह पहले जैसे गुस्से में नहीं था, बल्कि फ़िक्र जताकर मेरे परिवार के बारे में पूछने लगा। उसने चिकनी चुपड़ी बातें करके मुझे अपने भाई बहनों को धोखा देने के लिए ललचाया। मैंने लगातार मन में परमेश्वर से प्रार्थना की, उससे कहा कि मुझे शैतान की इस चाल में फंसने से बचा ले।
हम्म।
ब्यूरो प्रमुख ने बहुत कुछ कहा। अंत में यह देखकर कि मैं कुछ नहीं कह रही हूँ, वह गुस्से में चिल्लाने लगा। मैं साफ़ कह रहा हूँ, तुम्हारे घर में बहुत सारी धार्मिक किताबें मिली हैं। यह शहर का सबसे बड़ा मामला है। अगर तुमने मुँह नहीं खोला तो सजा मिलनी तय है। उसके कुछ भी कहने पर मैं चुप रही। परमेश्वर से प्रार्थना की और कसम खाई कि दूसरों की जानकारी नहीं बताऊँगी, परमेश्वर को धोखा नहीं दूँगी, चाहे मुझे सजा ही क्यों ना हो जाए।
तो फिर क्या तुम्हें सजा मिली?
नहीं। पंद्रह दिन बाद उन्होंने देखा कि मैं कुछ नहीं बोलने वाली तो मुझे घर भेज दिया।
परमेश्वर का धन्यवाद।
हाँ।
सब कुछ परमेश्वर के हाथ में है।
बिल्कुल।
बिल्कुल है।
घर लौटने पर भी मेरे परिवार ने मेरे विश्वास का विरोध किया। मुझे पता था कि यह सब कम्युनिस्ट पार्टी के झूठ और उत्पीड़न की वजह से था। मैंने प्रार्थना की और अंत तक परमेश्वर का अनुसरण करने की कसम खाई।
हम्म।
आमीन।
फिर अनुभव का एक भजन याद आया, परमेश्वर से प्रेम करने की राह पर आगे बढ़ना।
हम्म।
यह परवाह किए बिना कि आस्था का रास्ता कितना कठिन है, मेरा एकमात्र उद्देश्य परमेश्वर की इच्छा को पूरा करना है। मुझे इस बात की परवाह नहीं कि मुझे भविष्य में आशीष मिलते हैं या दुख। मैं परमेश्वर से प्रेम करूँगा, मैं अंत तक निष्ठावान रहूँगा। मेरे पीछे चाहे कितने भी खतरे या मुश्किलें घात लगाए बैठी हों, और मेरा अंत चाहे कुछ भी हो। परमेश्वर की महिमा के दिन का स्वागत करने के लिए मैं परमेश्वर के पदचिन्हों का ध्यान से अनुसरण करता हूँ। आमीन।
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 उस भजन को बार बार गाकर मैंने बेहद प्रेरित महसूस किया।
मुझे पता था कि विश्वास की राह पर पार्टी के जुल्म सहने होंगे। शायद फिर से मुझे गिरफ्तार किया जाए या भविष्य में सजा भी हो जाए, पर मुझे यकीन था कि यही सच्चा मार्ग है। मैं अंत तक परमेश्वर का अनुसरण करूंगी।
हम्म।
कुछ वक्त तक मैं किसी दूसरी कलीसिया के सदस्यों से संपर्क नहीं कर सकी, न कलीसिया का जीवन जी सकी। इसलिए मैंने घर पर ही परिवार के साथ सुसमाचार साझा किया। मेरी बेटी और पति विश्वासी बन गए।
ये तो अच्छी बात है।
सच में एक परिवार के रूप में इकट्ठे होकर हमने परमेश्वर के वचनों को खाया और पिया। एक साल बाद मैं भाई बहनों के संपर्क में वापस आकर अपना कर्तव्य निभाने लगी। मैं परमेश्वर की बेहद आभारी हूँ।
हम्म।
इस पूरे समय मुझे हर कदम पर परमेश्वर के वचनों के प्रबोधन और मार्गदर्शन से ही कम्युनिस्ट पार्टी के जुल्म, गिरफ्तारी और अपने परिवार के हमले सहने की शक्ति मिली। मेरा आगे का रास्ता चाहे जितना मुश्किल हो, मैं अंत तक परमेश्वर के साथ चलूंगी। परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद ईश वचनों पर भरोसा करते हुए।
परमेश्वर का धन्यवाद।